तो hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने पीडीएफ डॉट जावा का कोड क्रिएट किया था। मीन्स कोई भी पीडीएफ अगर हम क्लिक करते हैं, मैं सबसे पहले आपको समझा देता हूँ, अगर कोई भी रिसाइकलर व्यू पे क्लिक कर देता है तो हमारा कम्प्लीटली पीडीएफ शो हो जाएगा। अभी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि स्प्लैश स्क्रीन को कैसे क्रिएट करते हैं, जो एंट्री होती है स्क्रीन, मैं आपको दिखा देता हूँ स्क्रीनशॉट पे, तो आप देख सकते हो इस स्क्रीन को हम, इस स्प्लैश स्क्रीन को आज के वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले इसको क्रिएट करने के लिए आपको एक एक्टिविटी क्रिएट करनी होगी। तो मैं चला जाता हूँ पैकेज नेम पे एंड यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ। ओके, राइट क्लिक करने के बाद आपको न्यू में चले जाना है। न्यू में जाने के बाद आपको एक्टिविटी पे क्लिक कर देना है एंड एम्प्टी एक्टिविटी यहाँ से आपको चूज कर देनी है। तो मैं जल्दी से यहाँ से चूज कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं नेम लिख देता हूँ स्प्लैश स्क्रीन। ओके, तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन लिख दिया है। ओके, अभी हम लॉन्चर एक्टिविटी पे क्लिक कर देते हैं। तो देखो लॉन्चर एक्टिविटी क्यों, क्योंकि ये हमारी सबसे पहले एक्टिविटी होने वाली है, इसलिए मैं लॉन्चर एक्टिविटी पे क्लिक कर देता हूँ एंड मैं फिनिश बटन पे अभी क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा एंड थोड़ी देर में ग्रेडल बिल्ड फिनिश भी हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है, Gradle project sync in progress. तो हम वेट करते हैं जब तक ग्रेडल फिनिश नहीं होता तब तक। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है ग्रेडल सिंक फिनिश का। अभी हम इस पे वर्क कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन को ओपन कर देते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे लेआउट में जाएंगे एंड एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन को ओपन करेंगे एंड अभी स्प्लिट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अभी हमें क्या करना होगा, ये जो बाय डिफॉल्ट कंस्टिट्यूएंट लेआउट दिखाई दे रहा है इसको आपको चेंज करना होगा रिलेटिव लेआउट में। तो मैं जल्दी से चेंज कर देता हूँ रिलेटिव लेआउट। हाँ, तो अभी हमने कंप्लीटली इसको चेंज कर दिया। तो हम बैकग्राउंड सिलेक्ट कर देते हैं यहाँ से। तो बैकग्राउंड, हाँ, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ से कोई भी ड्रॉएबल में एक बैकग्राउंड क्रिएट करना होगा। तो सबसे पहले हम ड्रॉएबल में चले जाते हैं एंड यहाँ से राइट क्लिक कर देते हैं न्यू ड्रॉएबल रिसोर्स फाइल। तो मैं एक नेम दे देता हूँ ग्रे एंड ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। हमने फाइल का नेम दे दिया है ग्रे एंड अभी हम ओके पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक फाइल क्रिएट हो चुकी है। तो मैं इसको थोड़ा लॉन्ग कर देता हूँ। यहाँ से आपको जो सिलेक्टर दिखाई दे रहा है इसको आपको चेंज करना होगा शेप में। तो मैंने यहाँ पे शेप में चेंज कर दिया एंड यहाँ से आपको ये जो एरो दिखाई दे रहा है इसको आपको एंटर करना होगा एंड यहाँ से आपको शेप चेंज करना होगा। तो मैं शेप लिख देता हूँ रेक्टेंगल। ये होने के बाद आपको start colour, end colour and angle भी देना होगा। तो मैं सबसे पहले स्क्रीनशॉट में आपको दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो जो स्टार्टिंग कलर है थोड़ा फेंट है एंड ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थोड़ा एंड कलर है डार्क है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं इसको क्रिएट कर रहे हैं ड्रॉएबल फाइल में। ओके, अभी हम जल्दी से ग्रेडियंट दे देते हैं इस फाइल में। ग्रेडियंट आपको दे देना है एंड यहाँ से आपको स्टार्ट कलर चूज कर देना है। तो आप अभी के लिए स्टार्ट कलर हम कुछ भी रख देंगे, तो हैश ट्रिपल ए पी रख देते हैं हम वाइटिश कलर में।
एंड एंड कलर भी हम सिलेक्ट कर देते हैं यहाँ से। तो एंड कलर भी हम हैश एफ एफ सिलेक्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम इसको देखते हैं कि ये कैसे में है। तो थोड़ा यहाँ से वाइटिश है एंड ये थोड़ा ब्लूइश है। तो स्टार्ट कलर में हम थोड़ा वाइटिश यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ। यहाँ से मैंने थोड़ा वाइटिश सिलेक्ट कर दिया एंड यहाँ से थोड़ा ब्लूइश। तो मैं ब्लू में चला जाता हूँ सबसे पहले। तो हमने ब्लूइश एंड यहाँ से एकदम फेंट ब्लूइश हमें यहाँ से सिलेक्ट कर देना है। हाँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा अच्छे से शो हो रहा है, जैसे स्क्रीनशॉट में दिखाई दे रहा है, थोड़ा सिमिलर यहाँ पे अभी शो हो रहा है। ओके, तो अभी आपको क्या करना होगा, एंगल भी सिलेक्ट कर देना है। तो मैं एंगल जल्दी से सिलेक्ट कर देता हूँ 360 एंड ये जो शेप है या फिर ग्रेडियंट है इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूँ। तो अभी हमने कम्प्लीटली इसको क्लोज कर दिया। तो थोड़ा ये जो स्टार्ट कलर है इसको मैं चेंज कर देता हूँ, थोड़ा वाइटिश में कर देता हूँ, थोड़ा अच्छे से और दिखेगा, विजिबल होगा। हाँ ओके, तो ये होने के बाद अभी आपको क्या करना है, अगेन फाइल में चले जाना है। तो हम एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन में चले जाते हैं एंड जो बैकग्राउंड हमने अभी क्रिएट किया उसको यहाँ से बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट कर देते हैं at the rate drawable grey के नेम से। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है रिलेटिव लेआउट का। अभी हम क्या करेंगे, एक इमेज व्यू लेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू शो हो रहा है, तो इसको आपको अभी सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको टेक्स्ट व्यू इंप्लीमेंट करना है एंड फिर टेक्स्ट व्यू इंप्लीमेंट करना है। तो जल्दी से हम इमेज व्यू को इम्प्लीमेंट कर देते हैं, बट इमेज व्यू हमारा सर्कल में है, इसलिए हम सर्कुलर इमेज व्यू को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो चलो जल्दी से हम सिलेक्ट कर देते हैं, एरो दे देते हैं एंड यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है सर्कुलर इमेज व्यू। ओके, ये होने के बाद आपको विड्थ दे देनी है यहाँ से 110 डीपी एंड हाइट भी आपको दे देनी है 110 डीपी। हमने 110 डीपी क्यों दी है, क्योंकि यहाँ पे जो स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है यहाँ पे 1110 डीपी का ही हमने इमेज यूज किया है। ओके, अभी हम एंटर कर देते हैं एंड इसको सबसे पहले आईडी डिफाइन कर देते हैं, at the rate ID logo. Okay, इसके बाद अगेन हम एंटर करेंगे and layout centre in parent हम ट्रू कर देंगे। तो layout centre in parent true. Okay, क्योंकि हमें ये जो इमेज चाहिए वो कम्प्लीटली सेंटर में चाहिए, इसलिए हमने layout centre in parent true कर दिया है। अभी हम यहाँ से कोई भी सोर्स सिलेक्ट कर देंगे, मीन्स कोई भी इमेज सिलेक्ट कर देंगे। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस इमेज की यूआरएल प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ यहाँ से एंड ड्रॉबल में जाके इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो प्रीवियस वीडियो में हमने इसको पेस्ट कर दिया है। तो हम क्या करते हैं, अभी इसको सिलेक्ट कर देते हैं।
at the rate drawable Rohit. तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज भी हमारे सिलेक्ट हो चुके हैं। मैं सीवी बॉर्डर कलर भी दे देता हूँ, जो यहाँ पे बॉर्डर कलर आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू के बाजू में जो कलर है उसको बॉर्डर कलर बोलते हैं। तो सीवी बॉर्डर कलर इसको हम देंगे hash C A C four again C four, ठीक है। आपको C A C four select करना है, तो मैं जल्दी जल्दी सिलेक्ट कर देता हूँ सी ए सी फोर। इसके बाद आपको इसको क्लोज कर देना है। तो आप देख सकते हो अभी हमने इसको कम्प्लीटली इमेज व्यू को इम्प्लीमेंट कर दी है। अभी भारी आती है टेक्स्ट व्यू की, तो आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्स्ट व्यू अभी हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो जल्दी से मैं यहाँ से टेक्स्ट व्यू ले लेता हूँ। टेक्स्ट व्यू विड्थ दे देते हैं हम रैप कंटेंट एंड हाइट भी सिलेक्ट करेंगे हम रैप कंटेंट। इसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है आईडी, क्योंकि इसको आईडी भी हम डिक्लेयर कर देंगे, ID at the rate ID app name. तो मैंने यहाँ से इसको आईडी भी डिफाइन कर दी है। इसके बाद आपको लेआउट बिलो दे देना है। हम लेआउट बिलो क्यों चूज करेंगे, क्योंकि जो टेक्स्ट व्यू है यहाँ पे, इसलिए हम लेआउट बिलो इसके at the rate ID logo के, ओके, इसलिए हमने यहाँ पे लेआउट बिलो एंटर कर दिया। जैसे हम इसको चूज करेंगे तो देख सकते हैं हमारा टेक्स्ट व्यू यहाँ पे थोड़ी देर में शो हो जाएगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पे इसको कोई भी टेक्स्ट दे देता हूँ शो होने के लिए, टेक्स्ट Book App, ओके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी इसके नीचे यहाँ पे शो हो रहा है, बट ये सेंटर में नहीं है, इसलिए मैं कर देता हूँ इसको सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू, ओके। अभी थोड़ी देर में सेंटर में आ जाएगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सेंटर में आ चुका है, बट यहाँ पे थोड़ी स्पेस चाहिए, ठीक है, इसलिए मैं मार्जिन टॉप दे देता हूँ यहाँ से, मार्जिन टॉप ट्वेल्व डीपी। ये होने के बाद मैं एंटर कर देता हूँ एंड यहाँ से हम अभी इसको टेक्स्ट कलर चूज कर देंगे, व्हाइट में रख देंगे हम टेक्स्ट कलर को, text colour at the rate colour white select कर देंगे। एंड इसको अभी हम क्या करेंगे, अपीयरेंस दे देंगे, जो भी टेक्स्ट का अपीयरेंस रहेगा उसको भी हम डिक्लेयर कर देंगे। तो text appearance at the rate style medium, okay. तो आप देख सकते हैं आपको क्या चूज करना है टेक्स्ट अपीयरेंस में, मीडियम चूज करना है। एंड अभी हम इसको क्लोज करेंगे। सॉरी यहाँ पे एक मिस्टेक हो चुकी है, हमने यहाँ पे व्हाइट सिलेक्ट कर दिया, इसको हम ब्लैक कर देंगे।
क्योंकि जो हमारा यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ब्लैकिश कलर में, इसलिए हमने यहाँ पे ब्लैक कलर चूज कर दिया। तो हमारा सर्कुलर इमेज व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है, टेक्स्ट व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है। यहाँ पे हम अगेन यहाँ पे टेक्स्ट व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें लिखना है पावर्ड बाय रोहित। तो मैं इसको एंटर कर देता हूँ जल्दी से एंड यहाँ से मैं चूज कर देता हूँ टेक्स्ट व्यू। विड्थ आपको चूज कर देनी है, रैप कंटेंट, हाइट भी आपको चूज करनी है, wrap content and ID declare कर देनी है यहाँ से आपको, ID at the rate ID powered by. इसके बाद एंटर कर देना आपको एंड सबसे पहले अलाइन बॉटम ट्रू करना है, क्योंकि यहाँ पे चाहिए इसलिए बॉटम में हम कर देंगे अलाइन बॉटम ट्रू। यहाँ पे एरर शो हो रहा है क्योंकि हमने अलाइन पेरेंट बॉटम ट्रू नहीं किया, सिर्फ अलाइन बॉटम किए। तो जल्दी से हम सिलेक्ट कर देंगे ट्रू एंड इसको रिमूव कर देंगे। यहाँ पे हमारा जो टेक्स्ट व्यू है वो शो नहीं हो रहा, इसलिए हम क्या करेंगे, टेक्स्ट करके लिख देंगे टेक्स्ट। यहाँ पे हम देख लेते हैं इमेज व्यू में क्या लिखे हमने, पावर्ड बाय। ओके, तो सेम यहाँ पे एंटर करेंगे पावर्ड बाय रोहित। इसके बाद अगेन एंटर करेंगे एंड अभी हम सेंटर हॉरिजॉन्टल में करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे चाहिए, इसलिए सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सेंटर में आ चुका है। बट यहाँ पे मार्जिन बॉटम थोड़ा देना पड़ेगा क्योंकि हमारा टेक्स्ट यहाँ पे शो हो रहा है, तो मैं मार्जिन बॉटम दे देता हूँ। मार्जिन बॉटम हम एट डी पी दे देंगे, तो मैंने यहाँ पे एट डी पी डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद लास्ट टेक्स्ट कलर जो हमारा रहेगा उसको भी डिक्लेयर करना होगा, तो मैं टेक्स्ट कलर यहाँ से दे देता हूँ जल्दी से। आपको कोई भी रैंडमली चूज़ करना है एंड यहाँ पे क्लिक करना है, जो भी आपको कंफर्टेबल कलर लगे वो आपको यहाँ से दे देना। तो मैं इसको थोड़ा कम्प्लीटली वाइट ब्लैक नहीं रखूँगा, थोड़ा ब्लैक रखूँगा। ओके, तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। तो आप देख सकते हो सेम हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है, बट ये जो स्प्लैश स्क्रीन कलर है थोड़ा हमने डिफरेंट किया है, तो आपके मर्जी से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। ग्रे में जाके मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, जो वाइटिश है उसको हम थोड़ा चेंज करेंगे। तो आपके मर्जी से जो भी आपको कंफर्टेबल लगे वो आप चेंज कर सकते हो।
हाँ, अभी हम क्या करेंगे, हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन का, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहा है। क्यों एरर शो हो रहा है? क्योंकि हमने यहाँ पर अभी तक इसको क्लोज नहीं किया। तो हमने इसको क्लोज कर दिया है, बट यहाँ पे अगेन अच्छे से शो नहीं हो रहा है, तो अगेन हम इसको चेंज कर देंगे, वाइटिश में ही रख देंगे, सबसे बढ़िया। ओके, हमारा अभी कंप्लीट वर्क हो चुका है एक्सएमएल पार्ट का। अभी हमें जावा पार्ट में जाना होगा, तो मैं जल्दी से ओपन कर देता हूँ एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन को, एंड यहाँ से हमें सबसे पहले डिक्लेयर करना होगा इमेज व्यू को। ओके, तो आपको दिखा देता हूँ image view, text view, text view, इसको हमें डिफाइन करना होगा। तो मैं यहाँ से एंटर करूँगा इमेज व्यू, इसको नाम दे देंगे हम logo is equal to same find view by I D, and इसको डिक्लेयर करेंगे आर डॉट आई डी डॉट, जो भी हमने आई डी दी थी यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे। तो हमने इमेज को आई डी दी थी लोगो, हम सबसे पहले देख लेते हैं एक बार कंफर्मेशन के लिए। तो आप देख सकते हो हमने इसको लोगो दी, इसको ऐप नेम दिया एंड इसको पावर्ड बाय दिया। ओके, तो जल्दी जल्दी हम इसको डिक्लेयर करते जाते हैं। तो मैं यहाँ से अभी टेक्स्ट व्यू को सिलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद ऐप नेम भी चूज कर देंगे हम, app name is equal to find view by I D, R dot I D dot app name. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आईडी हमने डिक्लेयर कर दिया है टेक्स्ट व्यू की। अगेन नीचे का टेक्स्ट व्यू भी हम डिक्लेयर करेंगे जल्दी से, text view power by is equal to find view by I D, same आपको डिक्लेयर कर देना है R dot I D dot power by. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू भी हो चुका है, टेक्स्ट व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है एंड अगेन टेक्स्ट व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है। अभी हमें न्यू हैंडलर का यूज़ करना होगा, क्योंकि हमारी स्प्लैश स्क्रीन है इसलिए हमें न्यू हैंडलर का यूज़ करना है। तो मैं जल्दी से इसको इम्प्लीमेंट कर देता हूँ, new handler dot post delay, यहाँ पे इंटर कर देंगे हम न्यू रनेबल। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद कोड आ चुका है। अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पे एंटर कर देना है यहाँ पे आपको कॉमा दे देना है। ओके, ये होने के बाद हम क्या करेंगे, इसको बैक स्पेस से अगेन ये करेंगे एंड यहाँ पे मिली सेकेंड दे देंगे। आपको ये जो स्प्लैश स्क्रीन है वो कितने सेकेंड के लिए रन करना है, तो हमने 3000 मिली सेकेंड कर दिया है। इसके बाद आपको सेमी कॉलन दे देना, तो आपका देख सकते हो एरर रिजॉल्व हो चुका है। अभी आपको इंटेंट पास करना होगा, क्योंकि हम सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन ऑन करेंगे, उसके बाद हम मेन एक्टिविटी में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। ओके, तो इसलिए मैं जल्दी से इसको कोड लिख देता हूँ, intent intent is equal to new intent and यहाँ से हम जिस एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का नाम लिख देते हैं जल्दी से, splash screen dot this comma जिस एक्टिविटी में हमें जाना है तो हम मेन एक्टिविटी डॉट क्लास कर देंगे, मेन एक्टिविटी डॉट क्लास। इसके बाद इसको सेमी कॉलम से हम क्लोज कर देंगे। ओके, एंड अभी हम स्टार्ट कर देंगे एक्टिविटी को। तो यहाँ से आपको पास करना होगा स्टार्ट एक्टिविटी एंड यहाँ से आपको पास कर देना इंटेंट को। मैं जल्दी से पास कर देता हूँ इंटेंट एंड अभी हम फिनिश बटन पे क्लिक कर देंगे, फिनिश। ओके, तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है जो स्प्लैश स्क्रीन का होता है। बट यहाँ पे हमें एनिमेशन भी इम्प्लीमेंट करना है, क्योंकि अगर कोई स्प्लैश स्क्रीन को ओपन करेगा तो इमेज जो जल्दी से ऊपर से आनी चाहिए, ये नीचे से आना है, ठीक है। तो इसलिए हम एनिमेशन को जल्दी से इम्प्लीमेंट कर देते हैं। तो हम यहाँ पे इसको एंटर करेंगे कोड को, एनिमेशन, यहाँ पे नेम दे देंगे animation is equal to animation utils and यहाँ से हम एनिमेशन को लोड कर देंगे, लोड एनिमेशन। इसके बाद आप जिस एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का नाम means this and r dot anim dot, तो यहाँ से हमें एनिमेशन को चूज कर देना है। तो हमने अभी तक इसको क्रिएट नहीं किया है, एनिमेशन जो फाइल होती है तो हमें जाना होगा एनिम में, यहाँ पे राइट क्लिक करना होगा एंड यहाँ से आपको न्यू चूज करना होगा एंड एनिमेशन रिसोर्स फाइल को सिलेक्ट करना होगा। तो मैं फाइल नेम जल्दी से दे देता हूँ यहाँ पे splash screen animation, splash screen animation. Okay, इसके बाद आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल क्रिएट हो चुकी है। आपको सबसे पहले इसको चेंज करना है, सेट को चेंज करना है अल्फा से।
एंड इसको भी एंटर कर देना है एरो के पहले। तो मैं यहाँ से फ्रॉम अल्फा दे देता हूँ 0.0 एंड यहाँ से टू अल्फा दे देता हूँ 1.0 एंड यहाँ से अगेन एंटर करेंगे एंड यहाँ से आपको ड्यूरेशन सेट कर देना है। यहाँ से आपको ड्यूरेशन नियर अबाउट 2000 मिली सेकेंड को एंटर करना होगा, इसलिए मैं जल्दी से कर देता हूँ एंड्रॉयड ड्यूरेशन 2000। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने स्प्लैश स्क्रीन एनिमेशन को भी क्रिएट कर दिया है। तो अभी हमें इसको सिलेक्ट करना होगा R dot anim dot splash screen animation को यहाँ से सिलेक्ट कर देंगे हम जल्दी से, स्प्लैश स्क्रीन एनिमेशन। एंड यहाँ पे एरर शो हो रहा है तो इसको हम सेमी कॉलम से क्लोज कर देंगे। अभी हमें सबसे पहले एनिमेशन किस पे इम्प्लीमेंट करना है, तो लोगो पे इम्प्लीमेंट करना है। यहाँ पे जो लोगो दिखाई दे रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये जो लोगो दिखाई दे रहा है इस पे हमें एनिमेशन को इम्प्लीमेंट कर देना है। इसके बाद इसको भी एनिमेशन इम्प्लीमेंट करना है एंड इसको भी, इसलिए हम स्टार्ट एनिमेशन सब पे इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो मैं आपको समझा देता हूँ जल्दी से। Logo dot start animation, start animation में हमने जो एनिमेशन क्रिएट किया है स्प्लैश स्क्रीन एनिमेशन, इसलिए हम एनिमेशन को यहाँ से पास कर देंगे जल्दी से। एंड सेम हम टेक्स्ट व्यू के लिए भी इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो टेक्स्ट व्यू के लिए हमने आईडी दी है app name, app name dot start animation, यहाँ से आपको एनिमेशन को पास कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने एनिमेशन को पास कर दिया है। अगेन हमें एंटर करना होगा एंड यहाँ पे भी सेम पावर्ड बाय के लिए एनिमेशन सेट करना होगा, इसलिए powered by dot start animation and यहाँ से आपको पास करना है एनिमेशन। ओके, तो आप देख सकते हो हमने इसको भी एनिमेशन को भी सेट कर दिया। अभी आपको एंटर करना होगा, अगेन कोड को टाइप करना होगा। तो मैं जल्दी से टाइप कर देता हूँ, व्यू डेकोर व्यू, हमने नेम दे दिया is equal to get window dot get decor view. इसको आपको सेमीकॉलन से क्लोज कर देना है एंड इफ कंडीशन लगा देंगे हम, if dot S D K integer is greater than is equal to build dot version, okay, version code dot KitKat, sorry dot KitKat, उसमें हम लिख देंगे condition decor view dot set system UI visibility. इसमें हम कोड को जल्दी जल्दी एंटर कर देंगे। View dot system UI flag layout को आपको चूज कर देना है, बट आपको ध्यान में रखना है यहाँ से लेआउट स्टेबल को चूज करना है। ओके, तो लेआउट स्टेबल, इसके बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ पे इस सिंबल का यूज कर देना है। सेम आपको view dot system UI navigation का भी यूज़ करना है। तो जल्दी से हम इम्प्लीमेंट कर देते हैं layout hide navigation. And again same इसको जैसे कि वैसे इम्प्लीमेंट करना है, इसलिए मैं कंट्रोल डी कर देता हूँ। ओके, एंड अगेन हम इम्प्लीमेंट कर देंगे कंट्रोल डी। यहाँ से आपको चेंज करना है इसको इम्प्रेसिव स्टिकी। अगर आप इस पार्ट को इम्प्लीमेंट नहीं करोगे तब भी हमारा स्प्लैश स्क्रीन रन हो जाएगा। ओके, तो अभी आप पे डिपेंड है आपको इम्प्लीमेंट करना है कि नहीं इम्प्लीमेंट करना है। तो मैं जल्दी से इम्प्लीमेंट कर देता हूँ इम्प्रेसिव स्टिकी। तो भी आप देख सकते हो हमारा कम्प्लीटली जो भी जावा पार्ट था वो क्रिएट हमने कर दिया। तो splash screen dot X M L भी क्रिएट हो चुका है and splash screen dot Java भी इम्प्लीमेंट हो चुका है। तो अभी हम रन क्लिक कर देते हैं रन ऐप पे एंड देखते हैं रन करके हमारे डिवाइस में कैसे क्या होता है। बट उसके पहले हमें कुछ चेंजेस करने होंगे, तो मैं जल्दी से चला जाता हूँ मैनिफेस्ट में। हमें सबसे पहले क्या करना है, स्प्लैश स्क्रीन को रन करना है। तो यहाँ पे मेन एक्टिविटी नहीं रहनी चाहिए, तो स्प्लैश स्क्रीन रहना चाहिए। तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मेन एक्टिविटी को रिप्लेस कर देता हूँ। तो मैं बैक स्पेस कर देता हूँ एंड स्प्लैश स्क्रीन यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर देता हूँ। तो अगर कोई भी यूज़र आएगा तो सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन रन होगी। ओके, इसके बाद हमारी एक्टिविटी मेन रन होना चाहिए। तो इस पार्ट को मैं कम्प्लीटली रिमूव कर देता हूँ क्योंकि हमारा यहाँ पे कोई वर्क नहीं है। ठीक है, तो कोई भी यूज़र आएगा तो अभी सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन में चला जाएगा एंड उसके बाद मेन एक्टिविटी में जाना चाहिए, इसलिए मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड सेम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे एंड यहाँ पे नेम लिख देंगे मेन एक्टिविटी। ओके, तो आपको आई होप अभी समझ में आएगा। ये जो इंटेंट फिल्टर होता है ये होता है स्प्लैश स्क्रीन के लिए, मीन्स लॉन्चर एक्टिविटी के लिए। तो कोई भी यूजर आएगा तो लॉन्चर एक्टिविटी में चला जाएगा, बाद में मेन एक्टिविटी में, बाद में पीडीएफ में। ओके, तो आई होप ये भी पार्ट आपको समझ में आ चुका होगा। अभी हम क्या करेंगे, एरर को थोड़ा रिजॉल्व कर देंगे। तो हमसे कुछ मिस्टेक हो चुकी है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या मिस्टेक हो चुकी है।
ये जो मेन एक्टिविटी है इसमें हमने ऐप कॉम्पैक्ट एक्स की सिलेक्ट किया टूल बार को, तो और एक्टिविटी मेन में हमने इसको सिर्फ टूल बार सिलेक्ट किया। तो इसको हम चेंज करेंगे टूल बार को, tool bar app compact widget tool bar, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है एंड्रॉइड एक्स को ही अच्छे से सिलेक्ट करना है, कोई मिस्टेक आपको करनी नहीं है। एंड जो ये थीम दिखाई दे रहा है इसको आपको चेंज करना होगा, डार्क एक्शन बार को नो एक्शन बार कर देना है। तो मैं जल्दी से यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ no action bar. And same यहाँ पे भी थीम डॉट एक्सएमएल में भी नो एक्शन बार। ओके, ये होने के बाद अगेन आपको एक चेंजेस करना है, कलर प्राइमरी चेंज, जो कलर होता है उसको चेंज करना है। तो कलर प्राइमरी सिमिलर रख देंगे वाइट कलर के, तो यहाँ से हम टाइप कर देंगे प्राइमरी कलर को, तो बाय डिफॉल्ट हम टाइप करेंगे hash C F D one zero three. And colour primary dark को भी हम सेम वैसे ही सिलेक्ट करेंगे, इसलिए इसको भी हम चेंज कर देते हैं जल्दी से। ओके, तो ये हैश आपको यहाँ पे अच्छे से इम्प्लीमेंट करना है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो जल्दी से हम चले जाते हैं अभी कलर डॉट एक्सएमएल में। तो अभी आप देख सकते हो अभी हमारा कंप्लीट वर्क हो चुका है, बट यहाँ पे हमने थोड़ा डिफरेंट कलर यहाँ से चूज कर दिया है। तो आपको ये जो 103 है इसको चेंज करना है आपको वन डी थ्री में, ज़ीरो नहीं इम्प्लीमेंट करना है, यहाँ पे आपको वन डी थ्री करना है, क्योंकि जो हमारा कलर रहेगा मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सा कलर होता है। ये जो दिखाई दे रहा है आपको यही हमारा कलर प्राइमरी डार्क होता है, इसलिए हमने इसी कलर को यहाँ से सिलेक्ट कर दिया है। ओके, अभी हमारा कम्प्लीटली जो भी एरर था वो भी रिजॉल्व हो चुका है एंड हमारा ऐप भी क्रिएट हो चुका है। तो मैं जल्दी से अभी प्रोजेक्ट को डिवाइस के साथ कनेक्ट कर देता हूँ एंड आपको रन करके दिखा देता हूँ कि हमारा ऐप कैसा लॉन्च हो रहा है। ओके, तो अभी आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ी देर में हमारा डिवाइस आ जाएगा। तो देख सकते हो हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। अभी हम क्या करते हैं, रन ऐप पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे ग्रेडल बिल्ड रनिंग। जब तक ग्रेडल बिल्ड फिनिश नहीं होता तब तक हम वेट करते हैं। जैसे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा तो हमारे डिवाइस में मोबाइल ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। तो हम वेट करते हैं तब तक। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle finish in 53 second and हमारे थोड़ी देर में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल का मैसेज शो हो रहा है। जैसे ही प्रोग्रेस बार कंप्लीट हो जाएगा तो हम वेट करते हैं प्रोग्रेस बार कंप्लीट होने तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोग्रेस बार भी फिनिश हो चुका है एंड हमारे डिवाइस में अभी ऐप इंस्टॉल हो रहा है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी हमारा ऐप लॉन्च हो चुका है। यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है बुक ऐप जैसे हमने क्रिएट किए थे, बट यहाँ पे पावर्ड बाय करके शो नहीं हो रहा है, तो हम उसको थोड़ी देर में देखेंगे। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे बुक ऐप करके ऊपर शो हो रहा है, बुक 1, बुक 2, बुक 3, बुक 4 जो हमने इम्प्लीमेंट किए थे। मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ मेन एक्टिविटी डॉट जावा में जाके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने जो चूज़ किया था बुक 1, बुक 2, बुक 3, बुक 4 कहाँ तक सिलेक्ट किया था, 8 तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे 8 एट जो भी बुक है वो सिलेक्ट हो चुके हैं। एंड इसके बाद यहाँ से आप कोई भी ड्रॉबल से जो हमारा लोगो है उसको भी चेंज कर सकते हो और यहाँ से आप लिंक भी चेंज कर सकते हो। तो मैं बुक 1 पे क्लिक कर देता हूँ एंड हम अभी देखेंगे गेटिंग द कंटेक्ट का मैसेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मैं आपको मेन एक्टिविटी में sorry P D F dot Java में जाके दिखाता हूँ। सॉरी, यहाँ पे कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म नहीं हो रही है, तो इसका कारण हम देख लेते हैं जल्दी से। तो मुझे पता चल चुका है अभी कि हमारा कौन सा एरर है। तो आपको सबसे पहले प्रोडक्ट एडेप्टर में जाना होगा। ओके, तो जल्दी से हम चले जाते हैं प्रोडक्ट एडेप्टर में। एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रही है हमने यहाँ पे एम टी एक्स को प्रोवाइड नहीं किए, तो जल्दी से मैं प्रोवाइड कर देता हूँ M T X dot start activity का। तो हम इंटर करेंगे ऐसे and M T X dot start activity कर देंगे हम। एंड जो ये आई है इसको हम यहाँ से पास कर देंगे। तो ये मिस्टेक हुई थी इसलिए हमारा कोई भी कार्ड व्यू पे क्लिक नहीं हो रहा था। एंड अगेन हम चले जाते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। अभी हम चले जाएंगे पी डी एफ डॉट जावा में। ओके, अगेन हमसे एक मिस्टेक हो चुकी है। ये जो ऑन प्री एग्जीक्यूट है and post on post execute है इसको इसमें सिलेक्ट करना होगा। तो मैं इसको सबसे पहले क्लोज कर देता हूँ एंड इसको मैं कंट्रोल एक्स से कट कर देता हूँ। एंड ये जो डायलॉग दिखाई दे रहा है इसके अंदर आपको पेस्ट करना होगा। तो हमने इसको भी पेस्ट कर दिया है। जो भी हमारे एरर थे वो अभी रिजॉल्व हो चुके हैं। अगेन आपको एक एरर रिजॉल्व करना होगा, activity main dot sorry activity splash screen dot XML में चला जाना होगा। एंड ये क्यों दिख नहीं रहा इसको आपको देखना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मार्जिन बॉटम हम दे देंगे यहाँ से एटीन डी पी, सॉरी यहाँ पे एटीन डी पी भी कम हो चुका है इसलिए हम दे देंगे twenty eight D P. Okay, and अभी हम क्या करेंगे तो रन ऐप पे क्लिक करके देखेंगे कि हमारा ऐप इंस्टॉल हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो मैंने यहाँ पे रन ऐप पे क्लिक कर दिया एंड ग्रेडल बिल्ड भी स्टार्ट हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in 22 second and हमारा लॉन्चिंग एक्टिविटी भी शो हो रहा है। तो हम देखते हैं अभी हमारा ऐप में बुक ऐप लॉन्च हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। यस हो रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन भी शो हो रही है। एंड इसके बाद बुक 1, बुक 2, बुक 3 भी शो हो रहा है। तो मैं जल्दी से भी क्लिक करके दिखा देता हूँ आपको बुक 1 पे।
जैसे हम बुक वन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद हमें मैसेज शो होगा डायलॉग में गेटिंग द कंटेंट का। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी पीडीएफ भी फाइल शो हो रही है। तो आई होप गाइज अभी आपको समझ में आओगा कि इसको कैसे क्रिएट करते हैं ऐप को। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में नेविगेशन ड्रॉवर को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ जल्दी से नेविगेशन ड्रॉवर क्या होता है। तो आप देख सकते हो जो शो हो रहा है, तो यही नेविगेशन ड्रॉवर को हम क्रिएट करने वाले हैं। जैसे कोई यूजर यहाँ पे क्लिक करेगा तो हमारा नेविगेशन ड्रॉवर ओपन हो जाएगा। तो इसको हम क्रिएट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलता है अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।